नमस्कार, आप देख रहे हैं MP News और मैं हूं आपके साथ साक्षी जैन। MP News के इस खास प्रोग्राम News Room में आप सभी का स्वागत है, जिसमें आज हम बात करेंगे मध्य प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों की। चलिए शुरुआत करते हैं। आज मध्य प्रदेश की 29 लोकसभा सीटों पर मतगणना फिलहाल जारी है। वहीं मध्य प्रदेश की 29 सीटों के लिए जो मतगणना जारी है, गिनती में प्रत्याशियों के आगे और पीछे के इधर नोटा का रिकॉर्ड भी बन रहा है। अगर पूरे देश में नोटा का रिकॉर्ड इंदौर लोकसभा सीट ने तोड़ दिया है। जी हां, बता दें कि पिछले लोकसभा में पूरे देश में नोटा का 51,660 का रिकॉर्ड रहा है। इस बार इंदौर में नोटा को 51,864 सिर्फ इंदौर सीट में नोटा को मत मिले हैं। वहीं देश में नोटा का रिकॉर्ड बिहार गोपालगंज में 51,660 मत का रहा है। पिछले चुनावों में दूसरे नंबर पर पश्चिम चंपारण बिहार का 45,699 मत का रहा है। वहीं इंदौर फिलहाल नोटा के वोट में सबसे आगे है। आगे बढ़ते हैं और बता दें कि लोकसभा चुनाव की शुरुआती रुझानों में बीजेपी को बढ़त मिलने से भाजपा खेमे में खुशी की लहर देखी जा रही है। gwalior के वर्तमान बीजेपी सांसद विवेक शेजवलकर ने यह दावा किया है कि gwalior चंबल ही नहीं, पूरे मध्य प्रदेश की 29 लोकसभा सीट जो है वो भारतीय जनता पार्टी जीतेगी। शेजवलकर ने कहा कि कांग्रेस के दिग्विजय सिंह, नकुलनाथ, कांतिलाल भूरिया जैसे दिग्गजों को भी इस चुनाव में मुंह की खानी पड़ रही है। इसके साथ ही शेजवलकर का कहना है कि अब भारतीय जनता पार्टी को दक्षिण के राज्यों के साथ ही पूर्वोत्तर में भी बेहतर कामयाबी जो है वो मिलने जा रही है और एनडीए गठबंधन 400 का आंकड़ा जो है वो पार करने वाला है। आगे बढ़ते और बता दें कि लोकसभा चुनाव का परिणाम आने से पहले मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी कार्यालय में जश्न की जो तैयारी है वो पूरी कर ली गई है। इसी कड़ी में बीजेपी कार्यालय में रेड कारपेट जो है वो बिछवाया गया है। बीजेपी कार्यालय को फूल मालाओं से सजाया जा रहा है। एक बड़ा मंच भी तैयार किया गया है। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव परिणाम को लेकर विभिन्न मीडिया समूहों द्वारा एग्जिट पोल में पूरे देश में एनडीए और प्रदेश में भी बीजेपी को बढ़त मिलने का पूर्वानुमान जो है वो लगाया गया है। इसी को ध्यान में रखते हुए बीजेपी प्रदेश कार्यालय भोपाल में जश्न की तैयारी जो है वो की जा रही है। रेड कारपेट बिछाया गया है। जश्न के लिए कार्यालय में विशेष तैयारियां जो है वो भी देखने को मिल रही हैं। बढ़ते आगे और बता दें कि मध्य प्रदेश की 29 सीटों पर मतगणना फिलहाल जारी है। प्रदेश के दो पूर्व सीएम समेत केंद्रीय मंत्री और कई दिग्गजों की साख जो है वो आज दांव पर है। 11 बजे तक के रुझानों की अगर बात की जाए तो बीजेपी को बढ़त मिलती हुई दिखाई दे रही है। बीजेपी 28 सीटों पर जो है वो आगे चल रही है। हॉट सीटों की बात करें तो गुना से भाजपा प्रत्याशी ज्योतिरादित्य सिंधिया जो है वो आगे चल रहे हैं। विदिशा से आपको बता दें कि बीजेपी प्रत्याशी शिवराज सिंह चौहान आगे हैं। राजगढ़ से कांग्रेस प्रत्याशी दिग्विजय सिंह आगे चल रहे हैं। छिंदवाड़ा से कांग्रेस प्रत्याशी नकुलनाथ जो हैं वो पीछे चल रहे हैं। वहीं होशंगाबाद से बात की जाए तो बीजेपी प्रत्याशी दर्शन सिंह चौधरी जो हैं वो आगे चल रहे हैं। खजुराहो से बीजेपी प्रत्याशी वीडी शर्मा करीब 1 लाख वोटों से जो है वो आगे हैं। भोपाल से भाजपा प्रत्याशी आलोक शर्मा 15,682 वोटों से जो है वो आगे चल रहे हैं। वहीं भिंड की बात की जाए तो भिंड लोकसभा से बीजेपी प्रत्याशी संध्या राय कांग्रेस प्रत्याशी फूल सिंह बरैया से काफी आगे चल रही हैं। gwalior से बीजेपी प्रत्याशी भरत सिंह कुशवाहा जो हैं वो 14,385 वोटों से आगे चल रहे हैं। टीकमगढ़ लोकसभा की बात की जाए तो शुरुआती रुझान में भाजपा प्रत्याशी वीरेंद्र कुमार 1200 मतों से आगे चल रहे हैं। टीकमगढ़ लोकसभा के कांग्रेस प्रत्याशी पंकज अहिरवार पहले राउंड की बात की जाए तो वह पीछे हैं। सतना में शुरुआती रुझान में पहले राउंड में भाजपा आगे है। सतना डाक मत पत्र में भी भाजपा की बात की जाए तो वो ही आगे चल रही है। वहीं बैतूल में पहले राउंड में बीजेपी के प्रत्याशी दुर्गादास उइके को 5215 मत प्राप्त हुए। भाजपा प्रत्याशी दुर्गादास उइके 2849 वोटों से जो है वो आगे चल रहे हैं। दमोह की बात की जाए तो दमोह लोकसभा से पहले राउंड में भाजपा प्रत्याशी राहुल सिंह लोधी आगे हैं और कांग्रेस प्रत्याशी तरवर सिंह लोधी जो है वो पीछे चल रहे हैं। मंडला लोकसभा में पहले राउंड में डिंडोरी और शहपुरा विधानसभा सीट से कांग्रेस से जो प्रत्याशी हैं वो आगे चल रहे हैं। वहीं शहडोल लोकसभा में पहले राउंड की गिनती में भाजपा प्रत्याशी हिमाद्री सिंह जो हैं वो आगे चल रही हैं। ये हम आपको 11 बजे तक के रुझान की जो है वो अपडेट्स दे रहे हैं और भी अपडेट्स के लिए आप बने रहिए MP news के साथ। नमस्कार।
MP की नब्ज, MP का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।